तो हम लोग आज भगवत गीता के दशम अध्याय के दशम श्लोक को पढ़ रहे हैं यह श्लोक बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि और बहुत रहस्य समय है भगवान की प्राप्ति स्वेम भगवान कैसे कराते हैं यह इस लोक से हम सीखेंगे और इतना सुन्दर बात है यह क्योंकि इसमें कोई भवतिक ज्ञान की आशकता नहीं कि कोई ज्ञानी व्यक्ति होगा तभी भगवत प्राप्ति कर सकता है तो आप श्लोक मेरे पीछे बोलिए का मायक पर आज ही कॉडलेस नहीं चालू कर रहा है मेरे पीछे बोलिए ददामि बुद्धियोगं तम ये नमाम उपयांतिते तेशाम सततयुक्ताना भजताम पृतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तम ये नमाम उपयांतिते ये नमाम उपयांतिते शुद्ध भक्तनों का बरणन किस प्रकार से हुआ हमेशा भगवान की सिवा में लगे रहते हैं हमेशा भगवान की कथा में लगे रहते हैं और उनका चित भगवान में लगा रहता है और बदगत प्राण मतलब भगवान की विना वह रह नहीं सकते अब यह तो उनकी तरफ से का रहता अब भगवान क्या करते हैं यह स्लोक में अब देखे रहें जब कोई इस प्रकार से वजन करता है तो भगवान क्या करते हैं कहते हैं तेखिये ल मेरी किता इद्धाम है क्यों कि एप अब आप इस प्रिति नहीं तो कम से कम डूटी पुटि पूरवकम लेकिन प्रषाइब पूर ईजेए अगर वहां से में कर सकते हैं तो चार प्रकार से कं हो हो सकता हैं में चार पृबवकं Counter पूर्वकम, ड्यूति Pूर्वकम और पृटि पूर्वकम, चार लेवल हैं, भय पूर्वकम मतलब कुछ बहुत एक लालसा होती है हम सुन चुके हैं इसको अर्थार्ति इत्यादी और तीसरा हो गया ड्यूटी पूर्वकम मतलब करतव पूर्वकम हाँ करना है और भगवान मेरे स्वामी है मैं दास मुझे करना चाहिए यह एक अच्छी बात है यहां से पृच्पन हो सकते हैं शत्यो अच्छी पूर्वकम है करते Stephanie दुनिया में भी बहुत से लोग दूसरों को सुख देना चाहते हैं इसमें कोई संदेह नहीं है उनको सुख नहीं देना चाहते हैं वसकता अपना कुछ लाव चाहते हैं इस कारण से सुख देना चाहते हैं यह व्यक्ति सुखी होगा तो मझे कुछ इसके बदले में वस्तु करते हैं लिए उनका उद्दिष को सुख दिना नहीं होता है अपनी ही इंद्रित्रिप्ति होती कहीं दुनिया में देखते हैं इस प्रकार से yes रिख्षयवाला ओके वेरी गुड वना इग्जाम्पल इस रिक्ष्य वाला रिक्ष्य वाला चाहता है कि आपको सुखी करें यहां से महान लेकर जाने के लिए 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 अपने 20 रुपे में 20 रुपे जाईए और रेस्टरून एक एक भग लोग रेस्टरंट भी उन्हें धारण दिया रेस्टरंट चाहता है कि आप खूब जम के खाएं यह भी चाहता है लेकिन पैसे जरूर देखे जाए और और कहीं पर घर में प्रजा हाँ घर में जो परिचरिया करने के लोग होते हैं वह भी सेवक रूपे रहते हैं लेकि उनकी इस् यह मांते हैं उस व्यक्ति से प्रेम नहीं है उससे प्राप्त होने वाली वस्तु से प्रेम है इस पर समझ में आ रहा है लेकिन ऐसे लोगों को अतली बुद्धि भग्वान ऐसी बुद्धि ने इंग देंगे जिसको वड़नों आगे करने वाल है क्या प्रीति पूर्बग कुछ अलडवनी शिफ्ट कर रहे हैं तो कि एक ही प्रेयोजन नहीं है दो प्रेयोजन एक हम गायों की सेवा ठीक से करें पॉइंट नमबर वन दूसरा जब प्रहुपाज जी का फेस्टिवल होगा तो वैश्णफ सभक्त लोग आराम से सुख पूर्वक बैठ सकेंगे तो व भी पृति पूरुवक है मतलब उदेश पृति है कि समाज में आ रहा है साधना कर रहे हैं लेकिन उदेश क्या है भगवांसी पृति और यहां पे भी उन नीमों का पालन कर रहे हैं जिसे भगवान प्रस्टर नहुत जैसे आपने सुना पत्रम पुष्प्रम फवयं दोयम यह में भख्या प्रयच्चती तदहम भख्ति उपरतम अश्नामी प्रयतात्मनहा पत्र पुष्प फफलतोय मुझे देता है भगट भगती सी देता है और उसकी व्याक्षा की गई थी कि भक्त अगर गंदा रहता है और यह सारी वस्तोवे देता है तो भगवान स्विकार से बनावा भोग अच्छा लगता है तो भगवान को इस सुख ही करेगा इसलिए मैं नहा करके साफसुत्रा हो करके भगवान के सामने जाता हूं यह प्रीति लक्षन है और प्रीति के लक्षन आप जानते ही हैं छह प्रकार के आदान-प्रदान भगवान को कुछ देना भगवान के पर लाइट दूंगा भगति यहां पर पिछे कोई भगति हमारे प्रभुजी करते हैं रोज कपड़े लेक्या आते हैं उसके बाद भागवान के लिए गिफ्ट है और यह सब प्रीति के द्वारा हो रहा है और अगर प्रीति नहीं होती है तो आल्टर की भी साफ नहीं होती है नहीं तो प्लास्टिक के फूल चड़ा देते हैं सबसकता है सेंट मार दें वहां खुजू आती रहे लेकिन यह उद्देश नहीं है ठीक है तो प्रीति पुर्कूं आप समझ रहे हैं और भगवान सुंदर सुंदर भोग पजार देना यह नहीं की मि होगा तो कोई बात में बाद में जब लोग खाएंगे तो डाल लेंगे का यह उचित भावना है वरा शमा मत मां मांगूंगा लेकिन कुक को भी ध्यान दिरखना चाहिए कि नमक एकदम सटिक जाथा संबव सटिक होना चाहिए यह भावना ठीक नहीं है कि हम बाद में परसन भगवान को एक व्यक्ति की रूप में करना है यह ठीक है और और एक तीसरा पॉंट यह दो पांट क्या रहे गए कथियां तो भगवान के कथा को सुनना दे भगवान पृति है जैसे भगवान आप बता रहे हैं तशमध्याइए में वक्षामी हित काम यह तुमारी ह प्रदे को भगवान व्यक्त कर रहें तो भगवद गीता को सुनना यह भगवान से गोयमाख हती प्रिछति तो इस प्रकार से बग्वान से आदान प्रतान करते हैं ख्याय इसमें केवल भगवान से ही पृति पूर्वग आदान होना है यह वैष्णयchez अऔर है yes हम भगवा से तदिया वस्तु कोई भी हो चाहे वह तुलसी हो चाहे वैशनव हो गंगा धाम हो जो कुछ भी है उनके से भी पृति पूर्वक सेवा करना समझ रहे हैं यह बहुत गंभीर श्लोक है बहुत गुरु से अच्छा कृष्ण से पृति पूर्वक करना गुरु जी को नहीं देखना ना फिर तो कुछ भी नहीं होने वाला गुरु से भी पृति होने चाहे गुरु क्या है विश्राम मह सेवया बड़े साख्य भाव से होगा अगर मैं ऐसा करूंगा तो क्या करेंगे भग्मान कह रहे हैं दामी बुद्धी योगमतम संस्क्रित पढ़े हैं वह बताए कि दामी का अर्थ क्या हुता है कि दूंगा भी नहीं मैं देता हूं ऐसा नहीं कि भविष्य में दूंगा इसी समय देना चालू कर देंगे ऐस एक तो यह तही संस्कर्ट टीचर है मारी संस्कृत करने परने का फाइदा होता है mechanical engineering पुढ़ने का फायदा शायद अतना नहीं है तो आप देख सकते हैं ददामी कर्थ है मैं देता हूँ मैं मतलब भगवान कृष्ण स्वैम देते हैं क्या देते हैं बुद्धी योगमतम ऐसी दिव बुद्धी देते हैं जिसके द्वारा ये ना मामु पयानतिते वह मेरे प आती प्रीति पूर्वक जो कोई भी भजन करेगा यहां पर कहा है यह ना स्टेशाम जो कोई भी भगवान का प्रीति पूर्वक भजन करेगा वह कृष्ण को सुख देने के लिए सेवा करेगा अनन्य भाव से तो उसको भगवान ऐसी बुद्धी देंगे और वस्तता अग लेकिस जब हम्लुक और वैश्नव का आश्रे दिते हैं आप इस्टी बोला है अब उसको समझ में नश्च परकूं में और बुद्धी देते हैं अब इसमझ में आ जाएगा आपको अनुवात पढ़ते हैं लोक तो समझ में आ गया ना ठीक है जो मलब को वैसे किसी को बोलो भाई आपको आश्रम में रहना है या रूम में रहना है तो मंगल आरती आना पड़ेगा तो क्या यह बजन पृति पूर कर सकता हूं उससे प्रेम करें अगर पैसे दे करके भगवान को हमारा प्रेम खरीदना होता है तो बहुत पहले खरील दिया तो सारे पैसे उनके ही पास है लेकिन पैसे दे करके हम धन नहीं खरी सकते हैं जो प्रेम पूर्वक मेरी सिवा करने में निरंतर लगे रहते हैं उ उन्हें मैं ज्ञान प्रतान करता हूं जिसके द्वारा वे मुझे तक आ सकते हैं मुझे तक में लग कहां तक पहुंचेंगे हम लोग तक पहुंच जाएंगे दुशली बहुत सुंदर बात है बहुत सुंदर बात है रची नंदर महाराज बता रहे थे मंदिर में राधा शा आपको याद रखना चाहिए कि आप कृष्ण के दास हैं और कृष्ण आपकी हर संभव हर यथा संभव जो कुछ भी है आपकी मदद करेंगे भक्ति में मुझे कैसे प्रगति करनी है हर समय भगवान मेरी मदद करते रहेंगे कोई ना कई से मदद भेशते रहेंगे किसी भजन जो है बिना क्या कैसे अल्टिर मोटी मशिन क्या कहा जाता है गुप्त उद्देश या कोई अन्या इतर उद्देश नहीं होना चाहिए कि यही कि भगवान में प्रीती हो इस प्रकार की भाबना होने चाहिए गीता भूशंटी का अब बहुत सुंदर प्रश्ण अठ कि रहे हैं परन्तु यह कैसे संभव हो पाता है कि गुरु के उपदेश से ही वे आपके अनंत स्वरूपों गुड़ों और विभूतियों को ग्रहण कर बाते हैं क्या रहस्त है देखिए पहली बात तो यह मैं समझा रहता आप लोगों को कि भगवान की भक्ति कैसे करनी है सकते हैं अपनी भुद्धि से निढ्नाय नहीं कर सकते ग्रेर क्राइप कैसे निढ्नाय कर सकते हैं सब गुरू सब trouve मतलब प्रमाशन ले C प्रमोट नहीं कर रहा हूं मैं बोल रहा हूं प्रमानिक वैश्णव गुरू का आश्रे लेकर बताते हैं कि कैसे भक्ति करो मैं उधारन दूंगा एक बार हमारे प्रिशार केंद्र में हम गए तो वहां देखा एक भक्त जह है फूलों पर तुलसी चला करके फिर उनको लग लगा रहे हैं तो यह छोटी-छोटी बातें सिखाई जानी चाहिए समझ रहे हैं एक भक्त कुछ ऐसे बहुत सारी गलतें करते हैं बाए हां से भवान को नहीं देना चाहिए तो छोटी-छोटी बातें प्रोटोकॉल नहीं होता है वह मतलब भगवान को क्या अच्छा धर्म प्रिच्छ आदो गुरु पादाश्राय सधर्म प्रिच्छ ये दो शुरुवात के आंगे हैं जिसका अनुशिरन हमें करना चाहिए एक प्रमाने गुरु का वैश्णाव का आश्रे लें और उसे पूछें कि मैं भक्ति कैसे करूं ठीक से समझ रहें नहीं तो सभावि ले नम कृष्णे को सुख देना है येस ठीक है अब यहां प्रश्ण आ रहा है कि गुरु के उपदेश सुन लिया तो वह आपकी अनंत स्वरूप और विभूतियों को कैसे समझ लेगा ये प्रश्ण ठा रहे हैं तो इस पर भगवान यह जो क्या रहे हैं जो भक्त मेरे न भगवान से अपने संबंद को जागरित करना चाहते हैं और जो मेरे यथात्मय ग्यान से उत्पन रुची से भर कर मेरा वजन करते हैं इस करत क्या है जब गुरु के मुख से शास्त्र से वह भगवान की महिमा को सुनते हैं तो सभाविक भगवान का प्रीति पूर्वक जब भगवान का सभाव समझते हैं मौन कितने अच्छे हैं तो सभाविक रूप से उनमें प्रीति होती है कि मैं कृष्ण का बजन पैसे के लिए क्यों करूं मैं क्रिश्णे का बज़न उनको सुख देने के लिए क्यों ना करूं क्या ये बाते समाज में आ रही है ये और ये सुनने के द्वारा होता है तो सुनने के द्वारा भगवान में इस प्रकार का अकर्शन होता है कि काश मेरा भी इसी प्रकार से भगवान से प्रेम्मय समंध ह जैसे छोटा सा धारन पुंड्रीक विद्यानिधी जो की स्वेम क्या नाम है राजिरानी के पिता जी का नाम क्या है विर्षभानु जी के अवतार हैं एक बार जगनाद पूरी गए और उन्हें देखा कि जगनाद जी को माड़ लगा हुआ कपड़ा पहनाए गया और माड़ लगा हुआ कपड़ा अपवित्र माना जाता है तो उन्हें सुरूप दामोदर्जी से कहा माड़ मतलब जो चाप कड़ा कड़ा कपड़ा होता है माड़ करते हैं तो उन्हें कहा कि भई माल लगा हुआ कपड़ा जगनाद जी को क्यों लगाया हुआ है तो उन्हें अभी ग्रहन कर रहा है, सर पे बांध रहा है, ऐसे बस खाली मजाग करते रहे, मजाग करके लोट आए, और रात पे जगनाजी अकरण को, जगनाजी बलराम जी आए, और खूंसा मारना चलोगे, थपड़ मारना चलोगे, तुम्हें क्या आधिकार है मेरे सेवकों के कुछ भ आ रहे होंगे, लेकिन वह बहुत प्रसंद हुए पुंटे को देने थी, और उनका दाल वाकई सूझ गया, सपने में मारे थे, लेकिन वाकई सूझ गया, कई 15 दिन तक बाहर नहीं आयो, लेकिन इस प्रकार का प्रेम है, परताव भगवान करते हैं अपने बक्तों से, तो ह लड़ू दिये, उनके पिता जी ने बोला, कि बेटा, मैं आज व्यस्त हूँ, उनका प्रेदा का नाम था मुकुंदधत, मुकुंदधास, और उनने का बेटा, मैं बाहर जा रहा हूं, आप जरा भोग लगा देना, तो उनने का अब ठीक है, भोग लगा दूँगा, भोग पूरे खा गए थे, तो उनने कहा कि, अरे, वो क्या हुआ, तो उनने कहा कि, खा लिया, कृष्णा ने खा लिया, तो उसे विश्वास ने बिलता, लड़के ने खा लिया, और वो पतसर से बोल रहा है, तो फिर गहते है, ठीक है, तुम दुबारा भोग लगा ना, जो दु सब्सक्राइब लिया इस प्रकारण से पृति पूर्फ घडान प्रदान हो हमाने लेना से उसे परकार जो दिन आए कि बहुत खDYB जब आए को छॉच कंग का वह दिन आयेगा जाव दो लेंगे कुछ तो जैसे मैंने बोला ना आपको ऐसे मालों गौर्णिता आपको बोलते कि हाँ आपने बड़ी ची आज कपड़े बड़ अच्छे पनाया आप सुचत आपको क्या पर्संत 창 अद्भू 15 आऊ उस दिन की अँपर प्रथिक्षा करना हो द्याओ Mira महाराज बहुत अच्छा बोल रही थे कह रहे आप जाओ प्रिशिंग करो भगवान जो चाहते हैं वह करना वाकई भगवान आपसे चाहते हैं वैसे एक तो सपष्ट बोला है इस गीता के ज्ञान को जो दूसरों को देता है वह सबसे अधिक प्री है वागवाद गीता के माध्यम से पूले एक दिन ऐसा होगा साक्षात लिए ठीक है इसे बाते हैं तो मैं कली बोल रहा था कि भगवान के यथात में ज्ञान से भगवान अपने बगतों से कितना प्रेम करते हैं सुनकर भगवान की सिवा में पृति पूर्वक भजन करने की रुची जागरत कर लेते हैं तो उनकी उनकी मेरे प्रति भक्ति से कि होकर मैं उनको ऐसी बुद्धि देता जिससे वे मुझको अनंत गुणों और विभूतियों से युक्त होना चाहिए तुक तो नहीं होना चाहिए युक्त रूप में समझ सकें और जिसके द्वारा वे मेरी उपासना करके मुझे प्राप्त कर सके तो यह जो बुद्धि है यह कोई भौतिक बुद्धी नहीं है, यह आध्यात्निक बुद्धी है, जैसे हरी नाम से भगवत प्राप्ति बड़ी असान है, कटनाई क्या है? कटनाई है सच्ची स्रद्धा का अभाव, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा के बोलने में क्या कटनाई है? बोल सकते सब लोग, हरे कृष्णा, लेकिन नहीं बूलते, यह एक बहुत बड़ी बिमारी है, क्यों बिमारी है? स्रद्धा नहीं है, रुची नहीं है, भगवान इस प्रकार की बात को, अपने नाम की महिमा को है, जब रिदे में प्रकाशित करें, तो फिर हम अधिक अधिक भगवान का नाम जब करेंगे, और जब भगवान का नाम जब करेंगे, तो भगवत प्राप्ति हो जाएगे, भगवत गीता को पढ़ करके, प्रचार करके, सेवा करके, भगवान की प्राप्ति हो जाती है, तो इस महिमा का जागरण, जागरती रिदे में कराते हैं, मेरी तक विग्रह की भगवान की विग्रह की सेवा नहीं करेंगे उनकी महिमा नहीं समझ में आएगी पृति पूर्वक जब तक तुलसी देवी की पृति पूर्वक सेवा नहीं करेंगे उनकी महिमा नहीं समझ में आएगी गाये की वैष्णव की सेवा नहीं करेंगे तो समझ में नहीं एगा वह हर जगह घटत होगा सिवन मु के ही जिवाता वागवत की महिमा तुलसी की महिमा की महिमा गाए की महिमा भगवान की महिमा कैसे समझ में आएगे भकतों प्रीती-Purva लोग सिवा करके यह नहीं कि अरे अब कहां फस गया मैं बहुत दुनिया में अच्छे कारे कर सकता था यह कहां ब्रह्मचारी बन गया कहां डिवोटी बन गया रोज माला करनी पड़ती है यह भावना लेकर करेगा तो यह कोई यह कोई प्रृति नहीं टिक ए आगहरासी भावना से कर रहा है तो एक लेवल ठीक है लेकिन मुख्य भातम यहाँ पर क्या सीख रह exactamente श्रवन जब हमारा श्रवन होता है प्रचुर मात्रा में इस सही तरिकिसे तब हमारा इछ्चा होती है कि हम प्रीटी प्रीव गवान का भजन्σα करें साहज दूरुप से इछ्रुप्ष Спасибо, उत्साह कि अट नौट जब भक्त और कैसी बुद्धी देते हैं कि मीरी उपासना किस प्रकार करो कि तुम मुझे प्राप्थ करो जैसे कि हम देखने क्या समकीतन के द्वारा भाघवत प्रापती बड़ी असानी हो CHARITY क्यों करें लोग क्योंकि सम्वेद सा नहीं क्यों कि बुद्धी नहीं है बॉसीर कारे करें लेकिन भगमाना सी बुद्धी नहीं दे रहे कि संकर व Was बाहर के लोगों को नहीं दे रहे हैं हम लोगों थोड़ी बहुत देर हैं तो हम लोग कर रहे हैं अब बाहर के लोगों क्यों नहीं दे रहे हैं क्योंकि वैशनों का आशिर नहीं है और कुछ यह भी बात है कि कुछ वैशनों थोड़े डीले भी है प्रीचिंग करने में अग इस ज्ञान से को देने से अधिक मुझे कोई सेवा प्रिय नहीं है या सेवक प्रिय नहीं ऐसे कहना चाहिए और मैं यह नहीं मान सकता कि किसी भी विक्ति को प्रीचिंग नहीं आती हो मेरे का से कुलर मंदी रखेंगे तो अच्छा है बहुत आवाज करता है क्या आप में से किसी को प्रीचिंग नहीं आती है सब लोग किसी ना किसी बात की प्रीचिंग जरूर करते हैं बस भगवद गीता की प्रीचिंग हम करना नहीं चाहते हैं और आप करना चाहें तो बगवान बहुत सारे वस्था बना सकते आपके लिए क्या आप इस बात को सिकार करते हैं या आपको लग रहा है कि मैं थोप रहा हूं अपनी बात कि आप किसी भी चीज़ के लिए जिंदिगी में किसी को प्रीचिंग नहीं किया है कि यह काम बहुत अच्छा ऐसे करना चाहिए कि एक भी वेक्ति हाथ नहीं खड़ा कर सकता कोई भी वेक्ति किसी से भी मिली जिए किसी ना किसी को करता है जो प्रीचिंग नहीं करता है वह आपको प्रीचिंग कर सकता है कि प्रीचिंग क्यों नहीं करने चाहिए उसे यह प्रिचंग हुए ना आपको मैं कई बार किसी प्रोजी आप परोजी आप प्रोजी क्यों नहीं करते रोजी देखें मैं बहुत पतित हूं यह ऐसा है यह उस सरे परशानी है मुझे ज्यान नहीं है मने नहीं है आपको अमनों कॉन्वीन्स कर देता है कि breve कहीर पकटाए तो किसी को नामजब कर बारी मिवाता सकते हैं यहां पीट द कर हर भक्त एगो को बताए ऐसरोन फोन के मारत हमसे किसे करें कितने लोग कितने लोग कोब सथैंदें टो कुछ तो च्रीज लोग अब 40 लोग और उसको सब बढ़ेगा sino Kbo made कि तरह कि उसके लिए हमें कोविद होना पड़ेगा कोविद मतलब बुद्धि मान वक्ति तो समझना चाहिए और जैसे हमें अगर इंजीनरी में एंट्रेंस लगाना हो पंद करना हो तो हम कितनी मेनत करते हैं ना माली जी कोई प्रश्ण हमको अतर नहीं आता तो हम छोड़ देते हैं ना नहीं अगर पता हो कि यहीं एक्जाम में आ गया तो कितनी मेनत करते हैं तो इसी प्रकार से हर श्लोग को समझने का प्रयास करना चाहिए और फिर उसके बाद दुसरे को बताना चाहिए सबको अलग लग भाशाई भी आती नोट जब भक्त भगवान के स्थित को सुनना भगवान है क्या चीज संबंद ज्ञान इस्थापित करना ठीक और यह हमने सुना था भगवान सभी चीजों के स्त्रोत हैं और उनी से सब कुछ चीजों के हर वस्तु की प्रविर्ती होती है कार करता है इस बात को समझ करके बड़े भाव से विक्ति भगवान का बजन करता है कि जो कुछ भी में को दिया है भगवान ने दिया है तो मैं क्यों ना उनकी सेवा करूं इस तो यह बात बोलने फिर जब बहुतने खेतों के तब भगवान उसको असी बुद्धी देते जाते हैं जिससे वह आगे आगे भगवान के गुणों को समझेगा और जितना गुणों को समझेगा उतना और राकर्षित होगा थोड़ा सुना उसने कि पूतना जैसी राक्षशी को भगवान ने अपना धाम दिया अब भगवान की सेवा चुरू करेगा तो भगवान और गुणों को प्रकाशित करेगे समझ में रहा है यह बात इस श्लोक में बुद्धी योगम शब्द अत्यंत महतूर हैं हमें स्मरण हो कि दितिया ध्याय में भगवान ने अरजुन को प्देश देते हुए कहा था कि मैं तुम्हें अनेक विश्यों के बारे में बता चुका हूँ और अब मैं तुम्हें बुद्धी योगी शिक्षा यह 2.40 के पहले वाले श्लोक है मैं समझता हूँ 2.38 में बुलते हैं कि अब तक मैंने तुमको सांख योगी के अंसार शिक्षा दी कि किस प्रकार से आत्मा को सुखाया नहीं जा सकता काटा नहीं जा सकता इत्यादी अब मैं तुमको वह योग के बारे में बता रहा हूँ उसका नुशिलं करके तो मुझने प्राप्ट कर सकती हो उसी के समर्ण ने बुला गया था नेहा भीक र decor? अब उस कोसी बुद्धियों की व्याख्या की जा रही है वाक्या इस प्रगार्सी की जा रही कि किन लोगों को बुद्धियों प्राप्त होगा बुद्धिमान लोगों को बुद्धियों प्राप्त होगा यह नहीं कहा जा रहा है यह कोई टेंडेसी नहीं है प्रीति वान लोगों को कृष्ण भावना का पचार करना चाहते हैं मैंने एक जगे पाटवेस कंद में उत्तम श्लोक लालसा को प्रहुपाद व्याक्षा करते हैं कि उत्तम श्लोक भगवान कृष्ण को पूरे विश्व में भगवान की रूप में स्थापित करने की लालसा ये भगवान के परति प्रीति है जैसे इस जगत में अगर आप किसी को हेट को क्या कहेंगे घ्रणा करते हैं नफरत करते हैं तो लोग उसको फेस्बुक पे जलील करते हैं जलील मतलब बदनाम करने का प्रयास करते हैं समझ में आ रहा है इस जगत में अगर आप किसी को नफ से नफरत करते हैं, ग्रणा करते हैं, आपका मतलब कोई विक्ती, आप नहीं, तो उसको प्राया वो लोग बुरी-बुरी बाते लिखते हैं, लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं, अरे तुम्हें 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 फेस्बुक में लिख काम की महिमा समझ में आ रही है तो सहज रूप से भक्त भगवान का कीर्थी को गाने का प्रयास करें कि व्यतिरेक में समझ में आ रहा है और भगवान से प्रीति नहीं है तो चुप मौनी बाबा कि कुछ नहीं बोलेगा क्या समझ में आ प्रफ़ार जो है ये परीति कल्रवक्षण है अब कभी कहते हैं यह तो अपने को क्या करने चाहते हैं प्रसिद्धी चाहते हैं इसलिए प्रफ़ार करें इस無法 सिंद्धिंग है तो उसका मुख्यों दिस्तों निंदा करना होता है लेकिन लोग जान जाते हैं न को निंदा कर रहा है समझ रहे हैं तो भगवान श्रीकृष्ण का यश्ट अपने आप में सिद्ध है हम क्या यश्ट कर सकते हैं लेकिन उनका यश्ट करने से हमारा शुद्धिकरण होता है और भगवान को लोग जानेंगे, तो सभाविक आपको भी जानेंगे, हाँ ये बगवान के बारे हम बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है, तो भगवान तो स्वयामी इसकी बात को गीता में कहते हैं, तुम निमित्त बनो और यश्प्राप्त करो, लेकिन हमको यश्प मिले या न यह महत्पूर्ण बात नहीं है, लोगों को समझ में आना चाहिए कि क्रिष्ण भगवान है, आपको लगता होगा सबको समझ में आ गया, ऐसा भी नहीं है, और आपको लगता होगा शाय समझना चाहते हैं, ऐसा भी नहीं है, बहुत से लोगों समझ में नहीं आया है, बहु सुख को दूसरों को भेजना चाहिए मैं इस प्रिति पूर्वक मतलब कृष्ण को भगवान की रूप में उनकी ख्याती पुरे विश्व में स्थापित करना पूरे विश्व में मतलब जिस स्थान पर आप हैं वहां भी विश्व का एक स्थान है वहां प्रचार किजी ठीक ह तो फिर भगवान इस प्रकार से भगवान को बड़ी इसानी से हम प्रसंद कर सकते हैं preaching is the easiest way to be recognized by Krishna जो कोई व्यक्ति दूसरों को भग्ति करने की फवेस्था दे रहा है वे भगवान को उतना ही प्री है जितना ब्रह्मा जी और शिव जी प्रवजी कहां से बोल रहे है रहुपाजी के तात्परस भागवात बोलते हैं जो कोई व्यक्ति किसी भी जीव को भक्ति करने का मौका दे रहा है वह भगवान को उतना ही प्रीय है जितना की रम्हा जी और शिव जी इतनी बड़ी सेवा है तो समझने पा रहे हैं लोग कितना प्रीय हो जाते हैं यही एक मात्र हुं हमसे भगवान वापस में उपहार चाहर रहे हैं कि आप भगवान कृष्ण के बारे में प्रमानिक लोगों से लोगों को बताई भगवान सीथे बताने के लिए नहीं आते हैं आपको बस आये थे बद्धी कृष्ण भावना में रत्में रहकर कार्य करने को कहते हैं और यही उत्तम बुद्धी क्या क्रिष्ण भावनामृत में रानेकार्थ हुआ मैं क्रिष्ण का शाष्वत दास हूँ और मुझे क्रिष्ण की प्रसंता के लिए कारे करना है जैसे इस उंग्ली का कोई अलग अस्तित्व नहीं होता है उंग्ली मेरे शेरीर के अंसा उनकी इच्छा की पूर्ति करने के लिए जीता है ठीक है बुद्धी का अर्थ है बुद्धी और योग का अर्थ है योगिक गत्विद्धियां तथा योगिक उन्नति इसमझ में आया है बुद्धी के द्वारा निर्ण कर ले कि मैं वो है कौन और अपनी इंद्रियों को क्राव भिवेख क्या चीज सही है क्या नहीं है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यह तो यह तो एंको पहले सो मुत cynख करना है था उता नहीं और यह भुद्धृ कंप मतलब लक्षड न की पिजा खाना है कि पराटा खाना है। दोनों को भगवान को अरपित करना में भू और यह कर रहे हो, तो इसलिए हम सुनना नहीं चाहते हैं, यह मेरे बचन नहीं है, प्रभुपाजी क्या कहते हैं, कहते हैं कि कौन है नौसकिया भक्त जो जान बूच करके शास्त्र सुनना नहीं चाहता, यह जानना नहीं चाहता कि वक्ति का सच्चा मांदंड क्या है, कैसे लिए करनी चाहिए जानं बुछ करकए हम सई पर्फेक्ट यह बात अो शासơ सुनेंगे तो क्यातनी बारा को दीख रहे हैं यह करना चाहिए था टासमी तो प्रफ जिए बोला तुम यह कर रहा हो Synay तो यह स्ुनेंगे बार-बार तो यह जाते हैं एक हमारी बुद्धी भी हम कुछ इस परकार मुर्हाट कर लेता है तो उसका यह कारे बुद्धी यूंकि प्रते बहुत सुन्दर बात है बुद्धी के द्वारा निर्णे कर ले कि मैं तो भगवान का आंशुह मुझे यहारे नहीं नहीं इस जगत में और ऐसा नहीं है कि मडर कर लेंगे कर लाङंगे आपने आतमना दो यह क्रिया टो बुद्धि के ऊतार यह चुह आ भाइबध धाम जाने वालारों को पैनिस इंग्लिश में प्रफवाद कहते है कृष्णा कॉंशिसनेस इस साइन्टिविक एक्षिटिविशन अव एक्टिविटीज विच टेक वन सेल्फ टिक विचुल टेक अपर्शन बैक होम बैक तो गॉड़ है कृष्ण भावना एक विज्ञानिक बदेती है जिसमें वो क्रिया करते हैं जिससे हम भगवान धाम चले जाएं विज्ञानिक मतलब थियोरी रहेगी और उसके सारकार्य करेंगी तो आपको रिजल्ट प्राप्त हो और विज्ञान के लिए थियोरी सुनना जरूरी है दूसरे शब्दों में बुद्धियोग वहविदी है जिससे मनुष्य भवबंदन से चूटना चाहता है और जो भवबंदन ने पड़े रहना चाहता है वह बुद्धियोग में नहीं स्तित है उन्नती करने का चरम लक्ष क्रिष्ट प्राप्ति है अर्धात क्रिष्ण की भक्ति लोग इसे नहीं जानते अतहा भक्तों तथा प्रमानिक गुरु में निष्ट हों कहां सुना था परार्थ निष्ठा रास्रीला की अध्याय में सुन रहा थे मिजब वहां पर भी है कवी भीरी रिड़तम कल मशाप हम और गोपियों के पचिन्व बचलने का अर्थ क्या है पूरे विश्व में कृष्ण भावना में का कृष्ण कथा का प्रिशेट करती है क्या चलों कि वह तवक थामरतम तप्त जीवनम कविभी रीड़तम कल मशाप हम शवनमंगलम श्रीमद आततम भूवी ग्रनन्तिते भूरी दाजना आपकी कथा लोग तप्त जीवन को सुद्ध करने वाली है ठंडा करने वाली है और जो भूरी दाज लो इसमें आती शुक्ति नहीं किया रहा है वहाँ भी है लेकिन वैसे हमने प्रलाद महराज की सिक्षा में सुना था प्रायेन मुनेहा स्वमुक्ति काम अहां अपनी मुक्ति कामना में लगे रहते हैं दूसरों को मुक्त करने में नहीं रहते लेकिन प्रायेन अर्थात नारा संगति दूसरों को दे करके उन्हें शुद्ध करें मनुष को ग्यात होना चाहिए कि क्रिष्ण ही लक्ष है और जब लक्ष निर्दिष्ट है तो पथ पर मंद गति से प्रगति करने पर भी करने पर भी अंतिम लक्ष प्राप्त हो जाता है इस समझ में आया यह बहुत गंब कि जी क्यों रहे हैं खा क्यों रहे हैं सो क्यों रहे हैं बच्चे क्यों पैदा किये अपनी रक्षा क्यों करनी चाहिए जैसे अभी बहुत चिंता हो रही लोगों कि लोग मर रहे हैं बिमारी से उनको बचाना चाहिए तक पूछो कि उन्हें बचाना क्यों चाहिए उन्हे जिन्दा क्यों रखना चाहिए और क्या जिन्दा लोग जिन्दा है ये भी एक प्रस्टन है क्या जिन्दा लोग जिन्दा है महाराज बता रहे थे कि अगर माली जे किसी मुर्दे को जलाने जा रहे है और मुर्दा उट करके दोड़ने लगे तो फिर क्या होगा सब लोग भाग जाएंगे जो उस मुर्दे के लिए रोव भी रहते हैं वह भी सब भाग जाएंगे है कि नहीं तो यही बात भागवत ने बूली की है जीवन अपी मृतो हिस्सा जो मरा हुआ है जो जी रहा है लिए मरा हुआ है जीता जाता भूद कीतर है अगर भगवान की भक्ति नहीं कर रहा है तो वह इस्तित्य होगा कि मुर्दा जो है वो दोड़ गया जी गया और भाग रहा है दर्शुदर बात कर रहा है तो यह बात बोली जारी है कि लोगों को पता ही नहीं कि कितना बड़ा लक्ष वो प्राप्त कर सकते हैं कि यवल हरी वजन करके प्रसाद खाके भगवान को देख करके नाम जब करके भगवत गीता पढ़के भगवत प्राप्ति कर सकते ही इनों को पता ही नहीं मत क्या है वो श्लोक दुराशायाए बहिर अर्थ नाते विदु स्वा प्राप्ति करके ही मैं अनंत सुक्ष से विभूशित हो सकता हूं यह नहीं पता और इसलिए जगत में बहुत बड़ी बड़ी तपस्षा करते हैं जो सफार पूरी तरह भी फिल हो जाती है एक छोटी सी बात कहना चाहता हूं शायद आपने कभी ध्यान नहीं दिया हो हम ल इस विच्छा से कष्ट ठाना यहां तो आप जानते हो इसे एक और बात आगे है और वह यह है कि तपस्या हमको उत्तक्रिश्ट सुख दे सकती है जो इन चार प्रकार की क्रियों से प्राप्त नहीं हो सकता क्या प्रामान है तपो दिव्यम पुत्रकाय नसत्वम शुधे त अगर तपस्या करने की ट्रेनिंग प्राप्त हो रही है तपस्या करने की सुविधा प्राप्त हो रही है तो यह हमको एक प्रिविलेज दिया जा रहा है प्रिविलेज मतलब विशेश सुविधा दी जा रही है अनुग्रह किया जा रहा है अगर हमको तपस्या करने के होता चला जाएगा जितना हिद्शुद्ध होगा समझ में आएगा कि भग्वान की प्राप्ती ही मेरा जीवन का लक्ष है यह बात बूर लें कि जब लक्ष निर्दिष्ट हो जाए यहां पहुंचना है तुम को उसके बाद फिर व्यक्ति आगे प्रगति करता है फिर प्रप घंशन करते रहना है जब भगवान की इच्छा होगी तब भगवान हमारे सामने प्रकटोंगे और प्रगती भी धीरे-धीरे ही होती है ऐसा नहीं कि आज हम हम घरेके इबीच्ष्ण करें आप रहो जी भातिक इच्छत्य कहां से आरी है या मिरा मन लगने राये नाम जब तुम कब से नाम जब में लगे हो जो तुम्हारा मन नाम जब में लगने लग जाए यह मैंने कभी इस तरह से पुट नहीं किया but I'm putting in that way आप कब से नाम जब में लगे हैं जो आपका जब मन भगवान के नाम में लगने लग जाए थोड़ा से समय से तो लगे हैं तो क्यासे मन तुलंत लगने लग जाएगा लेकिन इंदरियां लगी है यहीं बहुत बड़ा लाब है तो यह हमको सुविधा दिजारी है यह कृपा की जारी है कि हमको बताया जा रहा है कि तफस्चा कैसे करने और वह भी शास्तिर के यहां जानते हुए कि लक्ष कृष्ण है, जब कोई कृष्ण को समझने के लिए मांसिक चिंतन का सहार लेता है, तो वह ग्यान योग में लिन रहता है, मतलब कहने का क्या है, कि वह शुद्ध भक्ति का आश्र नहीं लेता, उसमें कुछ कर्म योका मिश्रन करता है, कहीं पूर्ण योग है, इसका मतलब क्या है, क्रिष्ण और क्रिष्ण की भक्ति मेरे जीवन का लक्ष है, साध्य है, और इसको प्राप्त करने का एक मात्र साधन क्या है, भगवान क्रिष्ण की भक्ति, साधन है भक्ति और साध्य है भगवत भक्ति, यह कन्वेंस हो गया, और क भी प्रगति नहीं कर बाता क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं है तो कृष्ण उसके अंतर से उपदेश देते हैं जिससे वह सरलता से उन तक पहुंच सके अब कई बार लोग इसका इस खंड का उद्धरण देते हुए कहते हैं कि हमें शास्त्र पढ़ने की जुरती नहीं इतनी समझ में आगई बात बहुत जदा अध्यात में विद्धना हो तो भगवान स्वेम उसके हिर्दे से अज्ञान को नश्ट करेंगे उसको में अगले श्लोकों में देखेंगे आज नहीं कल भगवान स्वेम क्रमशह उसकी भक्ति में आने वाले अवरोधों को हटा देंगे लाइन याद हुई पहले लाइन क्या थी भगवान का भक्त अगर पापों से बचे तो भगवान स्वेम क्रमशह मलब धीरे धीरे भक्ति में आने वाली सारे अवरोधों को स्वेम ही हटा द देंगे क्या-क्या फॉर्व इसके तीन भाग है एक पहला भाग यह है पापों से बचे दूसरा भाग क्या समझना है क्रम शह यह नगी कली हिटा देंगे और तीसरा क्या है इस भगवान स्वेम तो इस प्रकार से स्टुत्र ले करके सन हमको भक्ती करने चाहिए और कि शुला अमारजाब कर रहे हैं सोला माला भार करना भारी लगता लेकिन हो जाती है तो कुछ प्रगति हुई एक भक्त है जिनको प्रवचन में आने में बहुत कटना ही महसूस होती थी और मैं आज उनसे पूला था प्रवजी मैं कई दिनों से देख रहा हूं कि आपका अकस्मात रूप से प्रवचन मेंने क आग्रह बढ़ गया है मुझे बड़ी प्रसंता हुई तो यह दिखता है कि कहीं ने कहीं उस भग के हृदय में कोई अवरोध था जुसको भगवान ने अटा दिया भगवद गीदा तो सुछ अच्छी चीज है इसले कि नहींट है मैंने देखा मेरे प्रावच्ह से हो नहीं रहा था मैंने नू सुलरा बॉल आज आते ता लेकिन नहीं लगता था सब्कार्व में असलाई उसको अग्रह है सकंशने का प्रावच्हता थे करते रहें तो कुछ अवरोध रहागा वहटा देते हैं कृष्ण कथा में रूची हो रही है मतलब भग्वान अपकी तरफ खीच रहे हैं आपको इसमझ लिए और रूची कब होगी यह समझ में आएगा हर बार हमा का कि बैठे में कुछ समझी में यह क्या बोल रहे हैं इंदी तो लग रहा है तो उतना नहीं रूची लगती है लेकिन अगर समझ में आने लग जाए कि क्या बाते बोल रहे हैं तो फिर हमें अच्छा लगता आने में है कि नहीं तो जो अच्छा लग रहा है यह कि किसकी बिज़ से लग रहा है भगवान की किरपा है यह बास समझना चाहिए ठीक है इसके लिए और फिर उस भक्त ने खुदी बोला मुझे कि प्रभुजी मैं समझ रहा हूं कि मुझे बहुत अच्छा लगा उन्हें बोला कि मैं समझ रहा हूं कि अपराद करने से क्या होता ह इनके धा के बहुत अच्छा लगा मतलब और उन्हें यस धूसरे बात का संग करते थी ठीक से नहीं थे बगती में तो गलत संग करने से क्या होता है मुझे समय म्हीं मुझे बहुत Leh प्रसंता हुई अपने अहित को खुद समझ रहा है वहत अच्छा लगा में आप समझ नहीं पाराँ किसके रहे बोल रहा हूं यह नाम नहीं लोगा मैं नाम तो नहीं निकलेगा मुझसे लेकिन आप यह समझे कि अपना अहित स्वेह्म समझना लग जाएं तो बक्ति में प्र बावना मृत में निरंतर रहकर प्रेम तथा भक्ति के साहस सभी प्रकार की सिवा की जाएं मतलब कोई भी सिवा हो सकती सेवा के प्राभू बलग हो सकते हैं लेकिन क्या है प्रिति पुरोग होना चाहिए याद कर लिए भागवत से तीन से धांत क्या थे निरंतर निश्कपट और अनकूल भाव से कृष्णे की सेवा करना है उसे कृष्णे के लिए कुछ न कुछ कार्य करना चाहिए किंतु प्रेम बुर्वक कुछ न कुछ मतलब कुछ भी कर सकते हैं तो इन्हें बोला प्रोजी माली तो है ना उसके लिए बस में चिप हो गया ठीक कितनी खराब है ना बाद लक्ष्मी जी वैकुंट में जाड़ू मार रहे हैं जहां धूल नहीं है जहां धूल नहीं है वहां जाड़ू मार रहे हैं कि कृष्णे का अनुग्रह ह महाँ प्रभु कानगर हुआ प्रतावरुद्र राजा पे ज्ञाड़ु मार रहा है उनके सामने और दूर ना जाईए नरतन धास ठाकुरजी यहीं पर रासली थली पे ज्ञाड़ु मार रहे थे राधारान की गृपाप्त हुए और व्रजधाम में हमको कहाँ जाए और सेव वही कर लेगा नाम नहीं बताऊंगा मैं इस मनुवृति के अगेंस्ट हूँ सारी सिवा बेच नहीं देनी चाहिए जब वह आएगा नाम नागत को भगवान को कहां प्रिति देखिए अंधिर मार्ज नादशू मंदिर का मार्जन कर रहे हैं भगवान स्वयम बोलते हैं व्यक्ति को मुझा अपना तुछ भगवान का तुछ सेवक मानना चाहिए और इस प्रकार से मंदिर का मार्जन करना चाहिए इस प्रकार से यह हमारे कल्यान के लिए प्रिति पूर्व कोई भी कार करिए भगवान के लिए या भगवान से समवंदित लोगों के लिए तो फिर हमें भवान इसे बुद्धित देंगे ठीक यदि भक्त इतना बुद्धिमान नहीं है कि आत्म साशातकार के पथ पर प्रगति कर सके किन्तु यदि वह एक निश्ट रहकर भक्तिकारियों में रत रहता है तो भगवान उसे अफसर देती है कि वह उन्नती करके अंत में उनके पास पहुंचा इसको मैं नवे ध्याम इसी का था प्रकाशस्य कर्मणी अभ्यासात बार-बार भगतिकी कर्मों को करने से उनका अभ्यास करने से हम हमारे हिर्दे में ज्यान उदित हो जाता है जैसे दो चीज़े मैं अभ्यास पर कहना चाहता हूं अभ्यास का ए दिखेंगे कि अभ्यास में कि मैं आज एक भक्त को बोलने वाला था मैं इस बात को जानता हूं कि जब आप कुछ अभ्यास कर रहे हैं तो आप प्रगति करना चाहते हैं ऐसा नहीं कि आप उसी स्थर पर रहना चाहते हैं जहां पर आप हैं यस यह है कि नहीं माल रोटी बनाने का भ्यास कर रहे हैं तो आप पहले भालत का नक्षा बनाते हैं तो ऐसा नहीं आप चाहते हैं ब्राजील का नक्षा बनाना है आप चाहते हैं कि गोल बने आज मैंने भक्त को बोला कि पूड़ी बिल रहे हो तो ऐसे करो नहीं पूड़ी गोल और प्रेम पूरुवक करते रहे थो बगवान सारी प्रगति के अवरोधों छतम कर देएं कि है पुरहोगी कि रहा मैं बनाप था इसके उपर मैं कुछ बात नाम जब के पर बोलना चाहता हूं कल मैंने Said जाए था कि नाम जब किसमें बात नहीं करना चाहिए उसको ऐसे भी समझिए देखिए जब कोई विक्ति बॉडी बिल्डिंग करता है तो इसको एक सूतर बता जाता है हमारे पीच में हैं दिरकान भाव है आप मुझे बताईएगा एक जमाने मेरे को भी शौक था तो मेरे को सब्सक् Speaking करेंगा उसी प्रकार से अगर आप कर रहे हैं एक मोमेन्टम बन जाता है आप जम करना चार, पांच, शे, साथ, सुलावल असे करते जा रहे है तो एक रिदम बन जाता है कि आपका मन इसको सुनने लगा एक प्रियास करें नामजब भी गरव ले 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 तो मैं और कैसे प्रग्रती कर सकता हूं इस नामजब में कैसे अपनी स्रिवाओं को इंप्रूब कर सकता हूं यह भी प्रीथी कलेक्शन महारा सम्झार जो मृदंग बजा रहा है तो शीखना चाहिए और अच्छा कैसे बजा सकता हूं खाना बना रहा है और कैसे अच्छा बना सकता है यह नहीं सूचना चाहिए अरे में तो पर्फेक्ट हो गया असा कभी दिर इस नो लिमिट टू पर्फेक्शन एक विख्ती ने अपने WhatsApp में डाल के रखा था अच्छी बात है दो इस नो लिमिट पर्फेक्शन और इसको भक्त ने बाता है दिर इस नो अपर लिमिट ऑफ पिरोटी और दिर इस नो लोर लिमिट ऑफ हुमिलिटी रहा सुंदर बात बोल लेते हैं तो हम खाली आज इस पाच पर चार्चा चर्चा किए कि जो भक्त लगातार प्रीती पूर्वग भवान की भक्ति करते हैं गुरु से सुन करके सीखते हैं कैसे भक्ति करनी चाहिए तो भगवान स्वयम उनको ये बुद्धी देते हैं इसके दरवस समझ सकें कि भगवान की प्राप्ति हमें क्या से करना चाहिए ए कि एक उसको धारण दे रहा हूं सारभावं बठाचारी महान शास्त्रग्य हैं लेकिन श्रीमन चेतने महाप्रभु ने जिनकी नम्रता को देखा तब भगवान के नाम की महिमा उनकी हृद्य में स्पूरित कराई कि नाम कितना शक्तिशाली है कि वो लॉजिक से आप नहीं सम मुढूल्ब प्रकाष थैसे में नाम के समणने हरी नाम प्रभपात कहते हैं सूरी कित्रहीदे में उद्ध होता है आप जब करते जाए करते जाए और धीरे थीरे से दॉद्ध होता रहता है और तो नर्योजंड को नकरना नज्ठ हो नहीं सींध है पूरा अंदकार नश्ट हो जाते हैं उसी प्रकार से भगवान सुर्य के समान हमारे हिद्धे में बढ़ते चले जाते हैं नाम अब एक दिन हमारा पूरे अंदकार को नश्ट कर देगी लेकिन हमको प्रतिक्षा करनी होगी हम यह तो नहीं किया सकते साड़े पांच बजे बह और भघवान जिब किसी पर अपना किर्पा करते हैं तो किसी बहुत जल्ली किसी पर काफि लेट क्यों करते हैं जया is a example कि पूटना पे किसे किस अरे बहुत अच्छा प्रश्नन करदा दिया लेकिन कोई क elder हमारा उत्स सब्सक्राइब व्व्वर्शनिमोस एक भक्ति ने मेरे गूरू महराथ से कहता तो मैं उसे उतवर को देने वाला हूं। कभी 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 क्या प्रायात देखते हैं जो भगवान क्र्ष्ण नयापकर आते हैं तो तुरंद् समक्ति को स Kellya कुको कि और हम देकर यहां को बहुत साल को साधना करनी पड़ी कितने साल से करने आप एक साल नहीं हो एक महीना बहुत लंबा समय हो गया कि बड़े निष्ठो रहें आपको दर्शन ही नहीं दे रहे हैं ठीक है लेकिन यह तो खैर विनोत की बात है लेकिन देखिए जब भगवान यहां पर स्वे बगवान की प्राप्ति है तो जब बगवान आते हैं यहां पर ताप उन पर कुछ मतलब कोई रूल स्थापित नहीं कर सकते हैं कि ऐसे ही करेंगे समझ नहीं चतर महाप्रुवाय उन्हें बस देखा और कृष्ण प्रेम के दिया ना स्रद्धा ना साधु संग ना कुछ सी नौन स्टॉप और यहां तक कि उस वेक्ति को इतना सक्तिशाली बना दिया कि उसको देख करके दूसरे वेक्ति को कृष्ण प्रेम प्राप्त होगा कितना असान था ना सब कुछ कोई कोई मैंनेजमेंट को स्टेजी की जूरत नहीं लेकिन हम लोग को साधना करने की जूर तो पहले उससे पहले परफेक्ट हो जाएगे है कि यह से भी सुना है कि और यह देखे कि बहुत लंबा समय नहीं है अपनी आयू को ब्रह्मा जी के एक दिन से डिवाइड कर सकते हैं आप और क्या फिगर आएगा क्या नंबर आएगा परमायू से नहीं कर रहा हूं एक दि एक हजारा जनम सो बोल दिया ना अब दस हजार जनम गुणा सो डिवाइड बाइड बाइब ब्रह्मा जी का दिन तब भी फिगर याद नहीं कर पाएंगे और इतना समय नहीं लगने वाला महाप्रव की कृपा है प्रवपाजी कृपा है एक जनम में भी बहक्ति करें प्रवपाद ने बोला कितने कम लोग है टेस्ट मैच है यह वंडे मैच नहीं है कि समझने ना टेस्ट मैच में बड़ा धैरता से बजान टिक टुक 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 एक सिंगल सिंगल भी लेते रही है सोला माला सोला माला भी रोज पचास साल करके तो दिखाई यह पहले करिए तो सही फिर उसके वाद देखे क्या होता है मेरे को को यसे पचास साल हुए है हाँ वरद ब१्र हısı है किंप अब लोगो है कि आप लोगोगों अब इतने योवावस्था में आगए तो भवान बहुत किरआ कर रहे वो समझमें नहीं आता विरंदावनेश पेटें किरपा क्रिपा नहीं होरी आज भगतें किरपां हो गई अकस्मात आ गया विमान लेकर चला गया हो ठीक है ना ऐसी अकस्मात एक दिन वेकूंट सी विमान आएगा तब कहरे रहे प्रभुजी आप तो सही कह रहे थे मुझे दुचार लोग को साथ मिले के जाना थे हां ठीक है और कोई किसी का प्रश्ण है समझने तो भगवान जब यहां पर नहीं आते तो साधना करनी होती यह सुना था कि जो भी भगवान की लिला में जितने भी लोग आये हां उनकी पहले बहुत कई जन्मों की सुक्री थी थिस देवत्र में जो आप और महाप्रभु को आप दयांते हूंगी महाप्रव की लिला जिसमें अब एक ब्रहम्मार का खाना चुराते हैं कि कई बारा पुस्ट लीला को मैं नहीं सुना रहा हूं तो जब बात में प्रकाशित करते हैं अरे बहु एक चलिए सुना देता शौट में तस्वन में आ गई बात जगनात क्या नाम जगनात मिश्व के घर में एक ब्रहमन आते हैं बड़े तीजस्वी ब्रहमन और उनका गोपाल की डीटी होता है तो उनको कहते हैं आप आए बड़ अच्छा हुआ आप ऐसे करिए भोग स्विकार के तो मैंने अपने हासे बना के खाता हूं उन्हें बनाया और फिर ध्षान करने लगे तो बालक निमाए आया खाने लगे खाने लगे अरे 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 हाई हाई इसने सारा भोग नश्ट कर दिया अरे फिर बच्छों को लेके चले गए बच्छों सुला दिया ऐसे करके सुला ने पुछकारने लगे अगे तुम चा कर दिया क्या कर द का रहें लगता है मेरे भागय में नहीं है नहीं मैं फिर से बनाये चार बर बनाया तींट क्रताा पिर थीसरी आधा थी फिर सुनाहे खा गय के खागए और उन पिर नहीं को हम एक भृष९ ही नहीं पिर भागय के बादा कर यह आधा नहीं कि रात हो गई रात के बारा बच्चे जब भोग लगा रहे तो निमाई का अगया और खाने लग लग तो कहते हैं कि तुमने कई जन्म बिताए इस प्रेम को प्राप्त करने के लिए आज तुमें प्रेम किसी को बता ना मतीव इस प्रकास तो अब पता चल गया मत्त-ब हम जब फांस साल बाज़ा भगवान चमहाँ पर उठ घले गए तब मालूं चल रहा है लेकिन कहने करती यह है कि कहने कारती यह है कि उस ब्रामने कई जन्मों सक साधना खरीती तो अब इस प्रकार भगवान का दर्शन प्राप दो ठीक है और कोई प्रशन है यह स्पिता में को माइक देजी जी इनको एक और सिंपल सी बात है जिसे भी कोई हम आम का पेड़ लगा रहे हैं आम का पेड़ लगा रहे हैं तो आप पहली दिन से सुचने लग जाएंगे इसमें फल क्यों नहीं आ रहा ऐसा कोई भी बुद्धिमान माली नहीं होता है उससे पहले तो आप यह देखते हो कि आपकी ज खरपतवार रिका लें अच्छे से इसमें खाद मिलाएं तो पहले जमीन तियार करने हैं उसके बाद बीच पड़ता है और फिर उसके बाद पानी पड़ता है और बड़े ध्यार से धूप पानी सब खाद बाद देते हैं तब जानते हैं कि कम से कम कि 10 साल कितना लगता हो क पाफ साल कम से कम पाफ साल के बाद फल मिलेगा अगा तुरंत नहीं निकला जोड़ो आम नहीं डालने पानी तो कुछ भी प्राप्त नहीं होगा तो इसी प्रकार से बड़े ध्यारेक संग भक्ति करता ना चाहिए श्रवन किरतन करेंगे तो भगवत प्राप्ति होगी कृष शिप्रम भवति धर्मात्मा शाश्वत शांतिम निगच्चति कौंति हा प्रतिजानी ही नमे भक्त हा प्रणश्चति इसमें शृद्य स्वामी क्या बोले थे कि अगर मृत्यू तक भी उसके दुराचार नश्ट नहीं होते तो भी भक्त का विनाश्णी होता ध्यान दिज भक्त को प्राप्त हो इसलिए वह जनम लेगा इसलिए कि स्ने पापर पुन्य कि हैं पापर पुन्य यानि हमराजता अधिकार भक्त पे नहीं होता है और भगवान की क्रिपसे ही सारे पाप सारे जब कुछ हजय आज लग रहा है कठे ने बक्तों के संग में रहिए जब करते रहिए देखि कहां चले जाएंगे सब गाया बुजाएंगे जूट बोले हैं भगवान फिर और कोई कुछ पोईरा करना चाहरा था है आपके सुविशल स्टॉप एर श्रीमत भगवत गीता की जाए श्रीला प्रभुपात की जाए